जैहिंद सभी लोगों को जैहिंद हम लोग अभी अपने वन कर्मियों के साथ भोराहा चेकडेम पर आये हैं चेकडेम का इस्थिती देखने के लिए आये थे कि बारिस के बाद चेकडेम का इस्थिती क्या है चेकडेम बहुत अच्छा है चेकडेम में कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं है पानी देखिए, पानी एकदम पूरा भरा हुआ है यह एकदम प्रकृति के बीच में है पूरे जंगल के बीच में है यह फॉरेस्ट चेकडेम वो सामने पहाड देख रहे हैं वो भवराहा का पहाड है जिसमें ज्यादातर बास का पौधा है और उसके उस तरफ गढ़वा साउथ डिवीजन स्टार्ट हो जाता है गढ़वा नौर्थ डिवीजन का ये सिवाना है ये है हम लोग का चेकडेम ग्राम भौ रहा है कि बर्जनवा नला के पास ये चेकडेम बन ब्राक्स बनाए गया है इसमें सारे जीव जन्तु कुलाब होगा इसमें जैंगली जानवर पानी पिएंगे इसमें बहुत सा जन्तु जानुवर के लिए बहुत लबदायक है और पानी से कमका भी विकास होगा मचली पालन होगा इस देखिए आईए देखिए पानी का नजारा देखिए एकदम ब्लैक वाटर ये देखिए हमारे मुस्लिम जी है ये पसुरक्षक है बहुत है रिवर साइड प्लांटेशन के मुसलिम जी कैसा नजा रहा यहां का बताई है थोड़ा इधर रही है या वह रहाहा लगला पानी के समाना है पानी जैसे निच् के पार घर में 15 पित तक बाणी पानी शब गया हैं पानी शब में उपर में पुवां भी है जा वने उपर ता यह दखा रहा है उपर में ख़ी सब्सक्तीकर आपः में जनवर तो दर थाहरा है एपरclip इसा जिए घंश मव्यदाब निए थीख दिखिया हमारे यहां के जो पशुरक चक है रामलाल-यादौ यह देखिए यह राम-लाल-यादौ यहां के पशुरक चक बांस-बखार प्लांटेशन के बोली राम-लाल-जी इस एक डेम बनने से क्या लाभ उगा है लोगों को लोगों को तब काम हुआ है पर जंगली जानवर के लिए बहुत लाब हुआ है जिसमें पुरान पानी रहेगा गर्मी में भी हमको लगता है कि कम से कम पाच फीट पानी रहेगा रहेगा और जंगली जानवर के लिए बहुत शुबजाव होगा अच्छा ये देखिए यहां क जो बन करमी है यह है हमारे राजकुमारभिया इन ही की देख रेख में यह चेकडेम का निर्मान की आगे है और पीछे जो खड़े हैं वो है ससीकान तिर्की जी हम लोग सब साथ में भ्रहमन करने आए थे अपना चेकडेम का इस्थिती देखने आए थे यह आगे बताइए कि बनवा करके जो आप काम किये हैं बहुत संतोचनक है बहुत संतुष्टी है इसको इसको काम करने के बाद यहां हमारा बहुराहा बन समीत्थी के लोगों का बहुत पहले से मांग था कि यह जो जगह है यहां पर एक डेम बनना चाहिए और डेम के लिए बहुत ही उचित हुए दिखत तो हुआ बनाने में कि यह बहुत दूज्जन इलाका है और हम लोगе बिचों-बीच में यहां आने और जाने में भी बहुत परिशानी है और काम कराने के बाद कि देख रहे हैं इसमें लिगों 고 बहुत अछ्छा काम किया है, और इस्पन को यहां के चलिए बहुत बड़ियां सही में वाकाई लाजबाब काम है अभी तो खेर पहली बार इसके बाद यहां पर पानी जमा हुआ है एक आद दो साल के बाद यहां पर और अच्छा मतलब इसमें मचली भी अभी धीरे-धीरे चड़ रहे हैं अभी हम लोग देखे इसमें कि धीरे